नमस्कार, मैं सुशील पाल और MTTV INDIA पर आपका स्वागत है। देश में बढ़ते प्रदूषण को रोकने के लिए सरकार ने नई पहल शुरू की है। इस पहल के तहत प्रदूषण कम होने के साथ-साथ देश के युवाओं को रोजगार भी मिलेगा। इसके लिए केंद्र सरकार ने देश में इलेक्ट्रिक चार्जिंग स्टेशन खोलने की नई योजना बनाई है।
Myra Fashions, an exclusive range of designer collection. Swami Complex and Vega Mall, Ajmer.
सूक्ष्म लघु एवं मध्यम उद्योग मंत्रालय एमएसएमई इस योजना को आगे बढ़ाने के लिए युवाओं को ट्रेनिंग दे रहा है। ट्रेनिंग के दौरान आपको चार्जिंग स्टेशन के बारे में पूरी जानकारी दी जाएगी और इसके साथ ही काम करने की नई तकनीक भी सिखाई जाएगी। हाल ही में देश के सबसे बड़ी कार निर्माता कंपनी मारुति सुजुकी ने छोटी डीजल कारें बंद करने का ऐलान भी किया था और आगामी वर्षों के अंदर भारत में इलेक्ट्रिक वाहनों का एक नया दौर शुरू हो जाएगा। साल 2013 में भारत की सरकार ने राष्ट्रीय इलेक्ट्रिक मोबिलिटी मिशन योजना की शुरुआत की थी और ऐसे में चार्जिंग स्टेशन आपके लिए कमाई का एक अच्छा साधन होगा। इस ट्रेनिंग में आपको mechanism, solar powered electric vehicle charging station technology, infrastructure, business, solar PV charging connectivity loads, electricity tariff आदि के बारे में जानकारी दी जाएगी। इस ट्रेनिंग में आपको इस बिजनेस के बारे में पूरी जानकारी दी जाएगी। वहीं जापानी कंपनी पैनासोनिक भारत के 25 शहरों में एक लाख चार्जिंग स्टेशन लगाने की तैयारी कर रही है और आने वाले सालों में भारत में पेट्रोल और सीएनजी पंप की ही तरह जगह-जगह पर आपको चार्जिंग स्टेशन दिखाई देंगे। पार्किंग स्टेशन हो, मॉल हो, पेट्रोल पंप हो, जैसी तमाम जगहों पर ये चार्जिंग स्टेशन लगाए जाएंगे और इसके लिए कंपनी लोगों को फ्रेंचाइजी भी देगी। चार्जिंग स्टेशन लगाने के लिए 15 राज्यों ने नोडल एजेंसियों की घोषणा भी कर दी है। एक साल के भीतर हाईवे पर चार्जिंग स्टेशन लगाए जाएंगे और इन स्टेशन पर 4000 से ज़्यादा ईवी चार्जिंग स्टेशन लगाए जाएंगे। अगर आप भी चार्जिंग स्टेशन की फ्रेंचाइजी लेना चाहते हैं तो आपको बता दें कि सरकार स्टेशन लगाने के लिए लोगों को कुल 1050 करोड़ रुपए की सब्सिडी भी देगी। ये चार्जिंग स्टेशन NTPC power grid के साथ मिलकर लगाए जाएंगे और एक अनुमान के मुताबिक जो रिपोर्ट हासिल हुई है कि एक इलेक्ट्रिक चार्जिंग स्टेशन पर करीब 4 लाख रुपए का खर्च आएगा। स्टेशन खोलने की अन्य शर्तों का भी कोई खुलासा नहीं हुआ है, लेकिन सरकार की ओर से जो गाइडलाइन जारी किए गए हैं उसमें कहा गया है कि हाईवे पर हर 25 किलोमीटर पर दोनों तरफ एक पब्लिक चार्जिंग स्टेशन होना चाहिए। इसके साथ ही रेजिडेंशियल इलाकों में भी चार्जिंग पॉइंट खोले जाएंगे।